नमस्कार वीकेबी न्यूस के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है अब रूप करते हैं आज की हेड्लाइन्स पर कोरोना मुक्ती की दिशा में अग्रसर नाकपुर जिला खुद्वार को आई जाच रिपोर्ट में नहीं मिला एक भी पॉजिटिव नाकपुर क्राइम ब्रांच के हाथ लगी कार चोरों की गैंग पुलिस ने दो फोर विलर जब्त किये और होटल रस्टोरेंट और दुकानों के लिए होगी भारतियक खाद्य सन्रक्षा वह मानक प्राधिकरन के लाइसंस की अनिवार्यता और अब खबरे विस्तार से एक भी नहीं हुई इस बीच पिछले 24 घंटे के भीतर जिले में कोई भी पॉजिटिव नहीं आया पिछले वर्ष से मास से शुरू है कोई भी पॉजिटिव मरीज नहीं मिला है इससे साफ हो गया है कि अब जिला कोरोना मुक्ति की दिशा में है नाकपुर जिले में सबसे पहला कोरोना संक्रमित मरीज 11 मार्श 2020 में मिला था इसके बाद दीरे-दीरे कुछ मरीज मिलते रहे 17 मई से हर दिन संक्रमित सामने आते गए और यह आकड़ा बढ़ता गया नवंबर से दिसम्बर में हालाज सामाने होने लगे लेकिन इस वर्ष मार्ट से फिर से मरीज बढ़े और अप्रेल मई में कोरोना ने हाहकार मचा दिया इस वर्ष अगस्त के महिने में एक दिन पहली बार सीटी में कोई भी पॉजटिव नहीं मिला था जबकि जिले में ए 1394 नमुनों की जांच की गई इनमें 1096 ग्रामिन और 3298 लोग सीटी के रहे इनमें कोई भी संक्रमित नहीं पाया गया इस बीच 11 मरीजों को डिस्चार्ज किया गया इस से रिकवरी रेट 97.93 फिसदी रहा वर्तमान में एक्टिव मरीज 70 है जिनमें 11 ग्रामिन 58 शहर और एक जिले के बाहर का है मानिवाडा के वनराई नगर इलाके से चार पहिया गाड़ी चोरी करने वाली गैंग को क्राइम ब्रांच से एंटी वहिकल थेफ्ट दफ्ते ने गिरफतार कर लिया है चार आरोपी पुलीस के गिरफ्त में है और उनसे दो वाहन जब्त किये गए पकड सितंबर की रात अपने स्कॉर्पियो गाड़ी घर के सामने पार्क की थी देर रात अग्यातों ने वाहन चोरी कर लिया हुडकेशवर पुलीस के साथ क्राइम ब्रांच भी जांच में जूट गई स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत लगाए गए सत्तर और नीजी में लगे 30 कैमरों की फुटेज खंगाली गई फुटेज खंगालने पर पुलीस को पता चला कि आरोपी कार में आये थे पुलीस ने फुटेज का अवलोकन किया तो कार गरोबा मैदान परेसर में जाने का पता चला पुलीस ने रेकॉर्ड खंगाला तो कार रुतिक मानाप नाम पर होने की जानकारी मिली, फुलीस ने रूतिक को उसके घर से हिरासत में ले लिया, पूच्छ ताच करने पर उसने अपने साथ्यों की मदद से लोकेश की गाड़ी चोरी करने की कबूली दी, गाड़ी के बारे में पूच्छ ताच करने पर बताया कि शिवेंद्र पुलीस ने वारदात में शामिल अन्य दो आरोपियों को भी गिरफतार कर लिया है। उसने सभी कारोबारियों को इस संबंद में आदेश भी जारी कर दिये है। पंजियन नंबर नहीं है तो उस पर भी कारवाई हो जाएगी। वस्तु खराब निकलते ही भारतिय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्रादिकारन की वेबसाइट पर जाकर उस पंजियन नंबर को डाल कर उसकी शिकायत कर सकेंगे। जिन कारोबारियों की इन्वोईस या अन्य कागजात कम्प्यूटर सिस्टम से निकलते हैं उन्हें अपने सौफ्टवेर में संशोधन करना होगा। सरकारी पोर्टल पर यह अनिवारियता नहीं रहेगी। यह व्यवस्ता इसी सप्ताह शुरू होनी है। लेकिन अभी तक चंद बड़े होटल वर रस्टोरेंट को छोड़ कर किसी ने इसे लागू नहीं किया है। खाने पिने की वस्तुए बेचने वाले दुकानदार एक अक्टूबर से बिना लाइसेंस नंबर के बिलिंग नहीं कर सकेंगे। अगर बिना लाइसेंस नंबर प्रिंट कराए वे माल बेचेंगे और बिल काटेंगे तो कार्यवाही की जाएगी। इसके लिए एक पातकोतर पाठ्यक्रम 20 महीने कोरोना मरीजों की सेवा में निकल गया। विविद्ध विशयों में पाठ्यक्रम पूर्ण करने के लिए निवासी डॉक्टरों को समय नहीं मिला। इससे उनका शैक्षनिक नुकसान हुआ है। कोरोना काल में नुकसान को देखती हुए वैद्यकिये शिक्षा विभाग ने शैक्षनिक शुल्क माफ करने का आश्वासन दिया था। लेकिन अब आश्वासन की पूर्ती में टाल मटोल किया जा रहा है। यही वज़ा है कि सेंट्रल माट ने एक अक्टूबर से राज्य भर में हड़ताल का निर्ने लिया है। निवासी डॉक्टरों ने सामुहिक अवकाश पर जाने का निर्ने ले लिया है। इस दोरान केवल एमर्जन्सी, आइस्यू और कैज्यूल्टी सेवाई ही दी जाएंगी। जबकि OPD और वार्ड में सेवाई नहीं दी जाएगी। शैक्षनिक शुल्क माफी के साथ ही रिस्क अलाउंस देने और हॉस्पिटल का रिनोवेशन और कंस्ट्रक्शन की भी मांग की है। मेडिकल माट के अध्यक्ष डॉक्टर सर्जल बंसल ने बताया कि कोरोना काल में सभी निवासी डॉक्टरों ने मरीजों की सेवा को प्रात्मिक्ता दी। इससे उनकी पढ़ाई का नुकसान हुआ है। इस कोरोना काल में शैक्षनिक शुलक लेना अनुचित है। प्रशासन से इसे लेकर पहले भी मांग की गई थी। अब यह अंतिम विकल्प रह गया है। जल्द यह मांग पूरी होनी चाहिए जिससे मरीजों का नुकसान न हो। नागपूर के प्रतिभावान संजना जोशी, यशश्री ढोले और स्नेहल जोशी की तीकडी ने हाल ही में चन्ने में आयोजित CSS Trithlon और Mixed Relay ITF Open में चमकदार प्रदर्शन किया। इंडियन Trithlon Federation द्वारा आयोजित इस परधा में देश भर से सैक्रो ट्राइतलिट ने हिस संजना ने उतकुरुष्ट प्रदर्शन की बदोलत स्वर्न पदक जीता, जबकि उसकी बड़ी बहन स्नेहल ने कांसे पदक अपने नाम किया, वही यशश्री को रजत पदक से संतोश करना पड़ा। को डॉक्टर अमीज समर्थ का मार्गदर्शन प्राप्त है, समर्थ ने कहा कि राष्ट्रियस परधा में एक ही शहर के एथलीटों द्वारा तीनों पदक जीतना न सिर्फ नाकपूर बलकि पुरे राज्ये के लिए गर्व की बात है, राष्ट्रियस परधा में हिस्सा ले सब जानना चाहते हैं, मेरा फेवरिट कालर, मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरिट डिश, पर कोई यह नहीं पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ, अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है, वो अच्छे टेस्ट तक पहांच ही जाता है, सुरुची मसाले, खाने में हो रुची, तो घर लाइए सुरुची. अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा, तो हर किसी की होती है, पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए, जो देता है, Flywheel Aviation Academy, एक ऐसा इंस्टिटूट है, जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पितालिटी और टूरिजम मनेजमेंट, साथ ही यहां कैमपस इंटिव्यू, गाइदेंस पाइंडस्री एक्सपर्ट, प्राकिकल ट्रेनिंग अट एरपोर्ट, एक्सपर्ट फाकल्टी, परसनल ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, मेडिकल से सनलगनित सूपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल में किर्णी प्रत्यारोपन केंदर के रिनीवल का प्रस्ताव सारवजनिक स्वास्ते विभाग को प्रस्तूत किया गया था, लेकिन विभाग ने वर्ष भर से मन्जूरी रोक इस वजह से किर्णी प्रत्यारोपन नहीं हो रहे थे, अब नए सिरे से मन्जूरी मिलने के बाद एक बार फिर किर्णी प्रत्यारोपन प्रक्रिया शुरू हो सकेगी सूपर में किर्णी प्रत्यारोपन की मंजूरी की कालावधी वर्षबर पहले ही खत्म हो गई इस वज़े से प्रत्यारोपन भी रोग दिये गए प्राइविट अस्पतालों में किर्णी प्रत्यारोपन का खर्च वहन करना मध्यम वर्ग के लिए मुश्किल हो जाता है यही वज़े थी कि प्रशासर ने सूपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल में 2016 में किर्णी प्रत्यारोपन केंद्र शुरू किया यह राज्य का पहला शासकिया वैद्यकिया महाविद्यालाईव अस्पताल है केंद्र में राज्यव गांदी जीवंदाई स्वास्ती योजना से पहले किर्णी प्रत्यारोपन किया गया था प्रत्यारोपन 2019 तक ठीक ठाक चला लेकिन कोरोना प्रादुर भाव के बाद ओपरेशन पर रोक लग गई इस बीच केंद्र को मिली पाच वर्ष के मनजूरी भी पूरी हो गई प्रशासन ने एक बार फिर प्रत्यारोपन के इंद्र को शुरू करने के लिए नए सिरे से नवीनी करन कराया पश्चात उसे मनजूरी मिल गई स्मार्ट सीटी कमपनी महानगर पाली का और कुछ अन्य संस्ताओं के साथ मिलकर एक से लेकर तीन अक्टूबर तक स्मार्ट सीटी कमपनी की सीओ भूमनेश्वरी एस ने पत्र परिशद में दी उन्होंने कहा कि तीनो दिन अलग-अलग स्थानों पर सुबह साड़े 6 से रात 9 बजे तक कारेक्रम होंगे कुल 75 घंटों तक कारेक्रम का आयोजन होता रहेगा स्मार्ट सीटी कमपनी की सीओ भूमनेश्वरी एस ने कहा कि केंद्र सरकार के गुरूह निर्मान वशहरी विकास मंत्रालाई की और से स्मार्ट सीटी का चैयन किया गया निर्देशों के अनुसार एक अक्टूबर को सकरदरा तालाब उध्यान के सामने दो अक्टूबर को बर्डी में रोट स्थित ग्लोकल मॉल के सामने तथा तीन अक्टूबर को बीडी पेट स्थित तारा उध्यान में आयोजन होगा उन्होंने कहा कि स्वतंतरता के 75 वे वर्ष के अउसर पर 1 अक्टूबर की सुभह सकरदरा में योगा, उद्योजी का सम्मेलन, अग्निशमन विभाग के बैंड पथक पर, देश भक्ती पर संगीत, आधी का कारेक्रम होगा शाम को मुख्य अतिती केंदरिय कारेक्रम होंगे, 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी की जयनती के अउसर पर वेराइटी चौक से रैली निकाली जाएगी, रैली में गांधी जी की वेश भूशा में छोटे बच्चों को शामिल किया जाएगा राश्ट्र पिता के समारक के पास से ग्लोकल मौल तक रैली होगी, कारेक्रम में पालक मंत्री नितिन राउत, क्रिडा मंत्री सुनिल केदार, महापौर दयाशंकर तिवारी आधी प्रमुकता से उपस्तित रहेंगे इसी तरह तीन अक्टूबर को समापन होगा, जिसमें महिलाओ को आत्म सुरक्षा के प्रशिक्षन साइबर अपराद पर जन जागरूती और अन्य कारेकरम होंगे विधान सभा के वर्श 2019 में हुए आम चुनाओ में, अमरावती जिले के बढ़नेरा विधान सभा क्षेतर के विधायक रवी राना द्वारा निर्धारित से अधिक का खर्च किये जाने की हर स्तर पर जांच होने के बाद राश्ट्रिय चुनाओ आयोक के पास जन प्रतिनीधी कानून की धारा 10-1 के अनुसार कारवाई करने का आवेदन किया गया किन्तु लंबा समय बीतने के बावजुद अब तक चुनाओ आयोक की और से कोई कारवाई नहीं की गई इसे लेकर सुनिल खरात की और से हाई कोट में याचिका दायर की गई बुदवार को सुनवाई के बाद नियादिश सुनिल शुक्रे और नियादिश अनिल के लोड ने राश्ट्रिय चुनाओ आयोक को हलफ नामा दायर करने का अंधिम मौका प्रदान किया बुधवार को सुनवाई के बाद अदालत ने कहा कि लंबे समय से राष्ट्रिय चुनाओ आयोग के पास मामला लंबित है समय रहते इस पर निर्ने होना चाहिए था सुनवाई के दोरान चुनाओ आयोग के साथ हुए पत्राचार की जानकारी भी अदालत के समक्ष रखी गई जिसमें गती से इसके निप्टारे को लेकर कोई खुलासा नहीं किया गया केवल नियमों के अनुसार कारेवाही होने की जानकारी उजागर की गई है इसके बाद अदालत ने इस संदर्ब में सपष्टी करन के साथ हलफ नामा दायर करने के आदेश चुनाओ आयोग को दिये हलफ नामा दायर करने के लिए चुनाओ आयोग की और से पैरवी कर रहे वकील ने इसके लिए आठ सप्ताह का समय देने का अनुरोद किया इस पर अदालत ने कहा कि पहले ही आठ सप्ताह का समय दिया जा जुका है अतह अंतिम मौका प्रदान कर दो सप्ताह में हलफनामा दायर करने के आदेश दिये अदालत ने आदेश में सपष्ट किया कि यदि दो सप्ताह के भीतर चुनाव आयो की और से हलफनामा दायर नहीं क तो आदालत सुनवाई शुरू कर अंतिम निर्ने दे देगी। तो आदेशों के अनुसार दो सप्ताह के भीतर उचित हलफनामा दायर करने के आदेश जारी किये। अधिवक्ता फिर्दौस मिर्जा ने कहा कि राष्ट्रिय महामार्ग प्राधिकरन ने इस मार्ग का काया कल्प तो नहीं किया। फल्सवरूप जहां तहां गड़े पड़े हुए है। अदालत ने आदेश में कहा कि राष्ट्रिय महामार्ग कानून का उल्लंगन कर इन महामार्गों पर कई जगहों पर स्पीड ब्रेकर लगा दिये है। जबकि सडक के बीच में कई हिस्से में पेड पौधे ही नहीं है। कारवाई को लेकर क्या किया जा रहा है। इसकी जानकारी भी हलफ नामा में देने के आदेश दिये। कोराडी थर्मल पाउर स्टेशन के करमचारियों निगरानी करने वाली कंपनी और ट्रांसपोर्टरों की मिली भगत से बड़ी हेरा-फेरी चल रही थी। इसका खुलासा तब हुआ जब अधिकारियों को किसी ने जानकारी दी कि कोईला लेकर आई ट्रॉक में घटिया दरजे का कोईला लदा है। नंबर बदल कर खदान में से निकला उचे दाम वाला कोईला कही और है। इस कबर से अधिकारी भी चौक गए और जांच करने पर सारा माजरा सामने आया। इस संबंद में कोराडी बिजली केंद्र के कार्यकारी अभियंता ने खापर खिड़ा पुलीस से लिखित शिकायत की है। 28 सितंबर की रात एक बजे के दौरान संबंदित ट्रांस्पोर्टर का ट्रक कोराडी के 3660 मेगावाट निर्मिती केंद्र में पहुँचा। अग्यात व्यक्ति ने सुरक्षा रक्षकों को जानकारी दी के ट्रक का नंबर दूसरा है। असली ट्रक में लदा उचे दर्जे का माल कही और है। जेनकों ने बताया कि संबंधि ठेकिदार ने गोंडे गाओ खदान से उच्छ दर्जे का माल तो उठाया लेकिन वहां माल स्टेशन में पहुचा ही नहीं। दूसरी गाड़ी पर ट्रक का नंबर डाल कर घटिया दर्जे का कोईला सप्लाई किया गया। करीब 80,000 रुपए का नुकसान पहुचाया गया। साथ ही यातायात नियमों का भी उल्लंगन कर सरकार को भी चूना लगाया जा रहा था। पाउर स्टेशन में होने वाली कोईला आपूर्ती और ट्रांसपोर्टरो पर निगरानी करने का ठेका मेसर्स BMH कमपनी को सौपा गया है। यह कमपनी GPS और RFID द्वारा निगरानी करती है लेकिन पकड़े गई ट्रक में RFID नहीं लगाया गया था। इससे साफ है कि BMH कमपन झाल